Let's do question number 19th of exercise 2D that is factors and multiples. Question number 19th is show that the following pairs are co-primes. ये show करना है कि ये सारे pairs co-primes है. 19th question में 59 and 97. चलिए 59 and 97. अब co-primes का हमें पता है co-primes वो numbers होते हैं जिनका common factors सिर्फ 1 होता है. तो 59 देखी. 59 क्या है? प्राइम नमबर है. तो 59 के factors अगर देखें तो क्या होगा? 1 और 59 ही है. अब 97 को देखें. 97 के factors क्या क्या बनेंगे? 97 नमबर भी prime नमबर है. तो 97 भी prime नमबर है. तो 1 और 97. देखें इसका common factor क्या हो गया? 1 ही common factor है. तो हमने इसको यह one common factor है. तो हमारा यह क्या हो गया? को प्राइम नमबर हो गया? Yes. अबवव पेर ओफ नमबर इस को प्राइम. answer. let's do 20. question number 20 is 161 and 192. 161 and 192. तो 161 के factors देखिए. क्या निकलेंगे? अगर 7 से देखें या 7 से जायरा है. 7 2s are 14, 7 3s are 21, 23 1s are. तो 161 के factors क्या हो गया? 1 हो गया. 1 into 7 into 23. यह सारे factors हो गया. अब 192 का देखिए 2 से जाएगा क्योंकि unit is 2 है. 2 9s are 18 and 2 6s are 12. अगें 2 से 2 4s are 8 and 2 8s are 16. अगें 2 से 24. अगें 2 से 12. 12 and 2 6s are 12 and 2 3s are 6. तो हमारे 3 1s are 3. तो 192 के factors क्या क्या हो गया? देखिए. 1 2 3 4 5 6. 6 times 2. 1 into 1 2 3 4 5 6 times 2 and 3. तो अब आप देखेंगे की common factor क्या है? 1 ही है. तो hence, yes above pair of numbers co-prime. Let's do question number 21. Question number 21 is 343 and 432. 21 is 343 and 432. 2. तो चलिए. 343 के factors निकालते हैं. 343 के क्या factors हुए? यह देखिए. यह 3 से नहीं जा पाएगा. क्योंकि इसका sum divisibility अगर आपने देखी होगी. तो यह इसका sum 10 हो रहा है. अब 7 से देखते है. 7, 4s are 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 63. यह 7 से जा रहा है. तो हमने इसको 7 से डिवाइड किया. 7, 4s are 28, 6, 7, 9s are 63. 7, 7s are 7, 1s are. इसी तरीके से 4, 32 देखेंगे. 2 से गया. 2, 2s are 4. 2, 1s are 2. 2, 6s are 12. अगें 2 से गया. 2, 1s are 2. 0 and 2, 8s are 16. अगें 2 से. 2, 5s are 10. 2, 4s are 8. 2 से गया. 2, 2s are 4. 2, 7s are 14. 3 से गया. 3, 9s are 27. 3, 3s are 9. 3, 1s are 3. तो 3, 43 के factors क्या हुए? 7 इंटो 7, इंटो 7, इंटो 1. रहा है. और इसी तरीके से 4, 32 के factors क्या हो गए? देखें. 2 की कितनी बार 4 times multiplication? तो 2 इंटो 2, इंटो 2, इंटो 2, इंटो 3, इंटो 3, इंटो 3, इंटो 3, इंटो 3. यह हो गए? और 1 तो है. तो अब आप देखेंगे सिफ कॉमन फैक्टर क्या है? 1 है, तो येस अबव नंबर इस को प्राइम. अबव नंबर इस को प्राइम. Let's do question number 22 now. Question number 22 is 512 and 945. 512 and 945. 512 के factors निकाल लेते हैं पहले. तो देखिए, 2 से गया, 2, 2s are 4, 2, 5s are 10, 2, 6s are 12. Again 2 से, 2, 1s are 2, 2, 2s are 4, 2, 8s are 16. 2 से गया, 64. Again 2 से, 2, 3s are 6, 2, 2s are 4. Again 2 से, 2, 1s are 2, 2, 6s are 12. 2 से, 2, 8s are 16, 2, 4s are 8, 2, 2, 2s are 4 and 2, 1s are 2. Right? इसी तरीके से अगर हम लिख लेते हैं पहले. 512 के factors क्या हुए? अगर मैं पावर में लिखना चाहूँ तो पावर में भी लिख सकती हूँ. नहीं तो मैं multiply करके दिखा दू. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 की पावर 9 into 1 हो गया. अब 9, 45 के देखिए. 3 से चला जाएगा यह. 3, 3 is a 9, 3 1s a 5, 3 1s a 3, 3 5s a 15. अगें 3 से गया. 3 1s a 3, 0 and 3 5s a 15. अब के से जाएगा? यह 3 से अगें चला जाएगा. 3, 3 is a 9 and 3 5s a 15. अब 5 से गया. 5, 7s a 35 and 7 1s a. तो 9, 45 को हम क्या लिख सकते हैं? 3 की पावर 3, 5 की पावर 1 into 7, into 1 तो है ही है. तो, that means, common factor क्या हुआ हमारा? सिफ 1 हुआ, तो yes, above number, above number is a prime number. answer. Let's do question number 23rd. Question number 23rd is 385 and 621. 385 and 621. Now, उसके factors निकाल लेते हैं 385 के. तो, यह देखिए, 3 से नहीं जाएगा. क्योंकि अगर आप add करेंगे divisibility rule test करने के लिए 3 का. तो, 3 plus 8 is 11, 11 plus 5 is 16. तो, 3 से नहीं जाएगा. That means, 5 से जाएगा सीधा. 5 7s are 35. 36, 37, 38. 5 7s are 35. 7 से गया 11 and 11 ones are. तो, 385 को हम क्या लिख सकते हैं? That is, 5 into 7 into 11 into 1. अब इसी तरीके से 621 को देखें. किस से जाएगा? तो, यह देखिए, यह 3 से जाएगा क्योंकि add करके 9 आ रहा है. तो, 3 से गया. 3 2s are 6, 0 and 3 7s are 21. Again, 3 से देखते हैं. 3 6s are 18, 3 9s are 27. 27. अब केस से जाएगा? 3 से जाएगा. 3 2s are 6, 3 3s are 9 and 23. 1s are 26, 21 को क्या लिख सकता है? 3 की पावर 3 into 23. और 1 तो है. तो, इसका देखिए, common factors से 1 है. तो, hence, yes, above numbers are co-prime answer. Let's do question number 24. Question number 24 is 847 and 1014. 847 and 1014. चलिए, 847 के factors निकालते हैं. तो, 8 plus 4 is 12. 12 plus 7 is 19. तो, यह 3 से नहीं जाएगा. 7 से देखते हैं. 7 को, क्या थी divisibility? 7 को multiply करेंगे 2 से, that is 14. 84 में से 14 गया, that is 70. यह 7 से जाएगा. तो, 7 1s are 7. 7 2s are 14. 7 1s are 7. अब यह 11 से जाएगा. क्योंकि, 11 के divisibility थी, even place add करो. और odd place add करो. और आपस में subtract कर. तो, 0 यह 11 से divisible होना चाहिए. तो, यह 0 आ रहा है. तो, 11 11 जा. इसके लिए आपको divisibility test पढ़ना पढ़ेगा. प्लीज धिहान से पढ़िए. 11 1s are 11. 8 47 के factors क्या हो गए? 7 into 11 into 11. अब 1014 के factors देखते हैं. 1014. 2 5s are 10, 0 and 2 7s are 14. अब यह 7 plus 5 is 12. That means 3 से चला जाएगा. 3 1s are 3. 3 6s are 18. 3 9s are 27. अब आगे देखिए यह किस से जाएगा? यह 3 से नहीं जाएगा. 7 से देखते हैं. 9 को multiplied किया. 2 से. 18 minus 16. तो, 7 से नहीं जाएगा. अब 11 से देखते हैं. 11 क्या था? 10. और डिजित आड करो. इवन डिजित आड करो. 11 से भी नहीं जाएगा. तो, 13 से जाएगा. यह देखिए. 13 से डिवाइड करके देखा. 13 1s are 13. 33s are 39. इसी तरीके से 13 1s are. तो, यह हो गया 2 into 3 into 13 into 13. और दोनों में 1 common है. तो, हमें पता चल गया. दोनों में 1 common देखते ही. Yes. Above. Number. A. Co. Prime. Answer.